अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. आज हम बनाने लगे बहुत ही मज़ेदार Khasta Karare Namak Pare और इसके साथ हम बनाएंगे मसाला चाय, इंडियन स्पेशल मसाला चाय बनाएंगे। बहुत मज़े के बनते हैं दोनों। चले इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए 300 ग्राम हमें मैदा चाहिए। मैदे में 1 टीस्पून भर के नमक ऐड करेंगे क्योंकि ये namak pare हैं, और 1 टीस्पून के पास हम इसमें अजवाइन डाल देंगे। दोनों को थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें 3 टेबलस्पून देसी घी ऐड कर देंगे। देसी घी डालने से ये बहुत ही खस्ता बनते हैं। समोसों वाला सेम मेथड, सेम जो है इसकी क्वांटिटी है। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। इतना मिक्स करेंगे ये कि क्रम्बल्ड हो जाए। ये हाथों से अच्छे से रब कर लेंगे। और ये देखिए, जब मुट्ठी बंद करेंगे तो इस तरह आटा जुड़ के हमारे पास आएगा। इसका मतलब कि बहुत अच्छे से घी के साथ सब चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। हाफ कप पानी 300 ग्राम मैदे में मोर देन इनफ है। नीम गर्म पानी का यूज़ किया है मैंने इसमें। पानी को थोड़ा थोड़ा करके ही हमने डालना है। हाफ कप से मतलब है कि 100 एम एल तक हमने इसमें पानी यूज़ किया है। इससे ज़्यादा पानी जो है हम यूज़ नहीं करेंगे। इसी में ये बहुत अच्छे से डो होगी। बाद में पानी की ज़रूरत पड़े तो छींटे की तरह हमने इसमें यानी कि स्प्रिंकल करना है पानी को, और इस तरह सिर्फ डो को हमने इकट्ठा करते जाना है। ये देखिए, ज़बरदस्त हमारी डो इकट्ठी हो चुकी हुई है सारी। थोड़ा सा किचन काउंटर पे रख के दोबारा से पूरा इकट्ठा कर लेंगे। अगर आपके पास बड़ा बर्तन नहीं है तो आप किचन काउंटर पे रख लें। इस तरह से इसको इकट्ठा कर लें। एक रोल की तरह से हम इसको कर लेंगे। ये देखिए, ये बॉल बन गया हमारा। अब हम इसको डो को रेस्ट करने के लिए रख देंगे। एयर टाइट कंटेनर या किसी भी बाउल में हम आप इसको कवर करके रखेंगे। थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस करेंगे ताकि इसके ऊपर कोई भी परत जो है वो ना जमे, ताकि ये ड्राई ना हो। और अब इसको मिनिमम आधा घंटे से एक घंटे तक हम इसको रखेंगे रेस्ट करने। मीनवाइल हम मसाला चाय की तैयारी कर लेंगे, जिसके लिए 1.5 टेबल स्पून मैंने सब्ज़ इलायची ली है, छोटा सा जायफल का टुकड़ा लिया है, बहुत ही छोटा सा, और थोड़ी सी जायवत्री ली है, हाफ टी स्पून काली मिर्च, 1 टीस्पून सौंफ ली है और 1 टेबल स्पून हमने लौंग ली है, 1.5 इंच का सौंठ का टुकड़ा यानी सूखा हुआ अदरक, और 2 बड़ी हमने स्टिक ली है दालचीनी की। अब इन सबको एक पैन में डाल के ड्राई रोस्ट कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे। ये जो सौंठ है इसको थोड़ा सा और तोड़ के डाल देंगे। थोड़ा सा हमने इसको ड्राई रोस्ट करना है। जैसी ही अच्छी से खुशबू आएगी फ्लेम ऑफ कर देना, जलाना नहीं, ब्राउन नहीं करना। ठंडा होने पे हम इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद मसाला चाय का मसाला हमारा रेडी हो गया है। आप चाहें तो इसको क-, जो है एयर टाइट कंटेनर में रखें और बाद में भी यूज़ करें, जब मर्ज़ी इसको यूज़ करें। ज़बरदस्त इसका फ्लेवर और खुशबू रहती है। ये 40 मिनट्स के बाद हम डो को चेक करेंगे। हमने 40 मिनट्स के इसको रेस्ट दिए हैं। हम इसको थोड़ा सा अच्छे से प्रेस कर लेंगे और इसको 3 हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। इसलिए डिवाइड करेंगे ताकि बाकी का जो आटा है वो जो है सूखे ना, इसलिए जितना हमें चाहिए पहले उतना हम बनाएंगे और बाकियों को हम इस तरह कवर करके दोबारा से रख देंगे बॉल को।
अब इस बॉल को हमने सेम वैसे ही बनाना है जैसे रोटी के लिए हम पेड़ा बनाते हैं और उसके बाद थोड़ा उसको प्रेस करते हैं और किनारों से उसको पतला कर लेते हैं। इसके लिए किसी भी तेल और मैदे का यूज़ हम नहीं करेंगे क्योंकि इसके अंदर जो भी सारी हमने मिक्सिंग की थी वो इतनी ज़बरदस्त हुई है कि इसको ना ही चिपकने का डर है और ना ही किसी और चीज़ का। तो ये बहुत अच्छे से बेली जाएगी, थोड़ी सी ताकत ज़रूर लगेगी क्योंकि ये हार्ड होती है, लेकिन ये अच्छे से बेल ली जाएगी। देखिए ये रोटी की तरह सेम मैंने बनाई है, उतनी ही पतली रखी है। अब हम इसको स्टैंडिंग लाइंस की तरह कटिंग कर लेंगे। हाफ हाफ इंच की हमने इसको पहले कटिंग कर लेनी है, उसके बाद हम इसको स्लैंडिंग लाइन की तरह डायगोनली हम इसको कट कर लेंगे। थोड़ा गैप दे के करेंगे, टू टू इंच के गैप से। और ये देखिए बहुत ईजिली ये कट हो जाएगा। इस तरह सारी कटिंग करने के बाद आप देख सकते हैं कि ये स्लैब पे बिल्कुल भी किचन काउंटर पे जो है चिपके नहीं है। इसी तरह आप इसको सारा इकट्ठा कर लें। आप चाहें तो आप इसको ऐसे ही डायरेक्ट पकड़ पकड़ के जो है ऑयल में डालते जाएं या फिर इसको प्लेट में ट्रांसफ़र कर दें। ऑयल मीडियम फ्लेम पे हमने गर्म कर लेना है। एक डाल के टेस्ट कर लेंगे कि ऑयल हमारा अच्छे से गर्म है। जैसे ही हम ये देखें ऊपर फ्लोट करेगा, इसका मतलब कि ऑयल अच्छे से गर्म है। सारे namak pare अब इसके अंदर हम डाल देंगे हमारा जो हमने डो तैयार की थी, और फ्लेम को फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और फोर मिनट्स तक लो फ्लेम पे ही हमने इसको कुक होने देना ताकि ये अंदर से अच्छे से पक जाए। कुक होने के बाद ये ऊपर फ्लोट करना शुरू हो जाएंगे और बाकी के भी हम साथ में डाल देंगे। अब इनको टाइम लगेगा। मीनवाइल हम चाय तैयार करेंगे। एक कप मैंने इसमें पानी डाला है। जैसे ही पानी में जोश आएगा इसमें डेढ़ टेबल स्पून मैंने चाय पत्ती डाली है जो कि दानेदार है, और टू टेबल इसके अंदर चीनी डाली है। आपको चीनी जितनी पसंद है आप उतनी डाल सकते हैं। वन टेबल स्पून हम इसमें chai masala जो हमने रेडी किया है वो डाल देंगे और इन सबको जोश आने देंगे। एक मिनट तक ये थोड़ा सा पक जाएगी। मीडियम फ्लेम पे हमने इसको जोश दिलाना है। जैसे इसमें ये बॉयल आएगा इसमें हम डेढ़ कप हम इसमें दूध ऐड करेंगे। दूध इसमें गाढ़ा वाला यूज़ करें क्योंकि ये गाढ़े दूध के साथ ज़्यादा अच्छी लगती है। अगर आप दूध इसमें अच्छे क्वांटिटी में नहीं डालेंगे तो ये ऐसा लगेगा जैसे आप कावा पी रहे हैं या फिर आप जोशांदा की तरह आपको लगेगा। तो दूध बाहर हम टी स्टॉल से पीते हैं तो गाढ़ा दूध के साथ ही ये बनती है। और चाय हमारी रेडी हो गई है तीन मिनट के बाद। अब namak pare देख लेंगे। ये देखिए लाइट कलर से डार्क कलर आना शुरू हो गया है। ये देखिए गोल्डन ब्राउन कलर के ये namak pare हमारे रेडी हो गए हैं। ऑलमोस्ट इनको आठ मिनट लगे। फर्स्ट फोर मिनट्स हमने इनको लो फ्लेम पे बनाया और फिर लास्ट के फोर मिनट्स हमने इसको मीडियम फ्लेम पे पकाया। ये देखिए कुरकुरे से आप देख सकते हैं क्रिस्पी कुरकुरे हमारे Khasta Karare Namak Pare रेडी हो गए। अंदर तक आप देखिए कि कितने ज़बरदस्त है। मसाला चाय भी हमारी रेडी हो गई है। सो व्यूअर्स, I hope कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को Subscribe, Like और share करना ना भूलें। साथ में Bell icon का बटन ज़रूर प्रेस करें। इस तरह मेरी हर आने वाली वीडियो का notification आपके पास सबसे पहले आएगा और ऐसा करना फ्री है। Thank you.